वालो एवरीवन भाई इंडिया पहुंच गया फाइनल में यार बहुत बहुत कॉंगाचुलेशन्स बधाईयां और भाई मजा आ गया मैस देखके यार इंग्लेंड ने बहुत बड़ी गलती की देखो हमें बैटिंग दे दी जबकि रोहिच शर्मा को भी बैटिंग नहीं 57 बना यार सूरिकुमार ने भी 47 अनफॉर्टिनेट रा कैच हो गया कोहली का यार ये वल्ल कप में कुछ खास नहीं चल पा रहा है लेकिन ये भी है क्योंकि कोहली का नंबर सही नहीं यार तीन नंबर में खेलता है लेकिन अब क्योंकि उसको ओपनिंग करनी पड़ रही है तो शायद उसका शायद प्रेशर हो प्ले तो बहूत बड़ा यार लेकिन ठीक है कोई बात नइए बिना कोहली के भी टीम बहुत अच्छा perform कर रही है सबसे अच्छी बात यही है कि उस पर न डिपेंड हो कर बागी लोग भी अच्छा perform कर रहे है और भाई पांडिया से ल तो आया पीछे डर लग रहा था कि यार पंद पकड़ पाएगा नहीं क्योंकि यार पिछले मैच में पैद लडखड आ गया था और कैच और दिया था उसके बाद रोहित ने कुछ उसको समझाया भी था लेकिन इस बार बटलर को आउट किया बहुत की प्लेयर था यार बटल कुलधीब का अच्छा चलना टीम यार को सबीट को भी आउट किया मज़ा आगया कुलधीब की बालिंग बहुत अच्छी है मुझे लगता की यह ठीम ऑन्चेंज्ट रहेगी यार ऐसी ही तीम कखेलाएं के की विंग सेλλाएंट क का शेड़तार में है है किसी प्लेयर ने कोई खास नहीं बनाए एक आद दो छक्के छोड़ दो तो किसी प्लेयर ने कोई बहुत ही impactful innings नहीं खेली कि बहुत अच्छे strike rate से खेल रहे हैं उनके मतलब की पिछ भी नहीं थी वह जारा था फ्लाट पिछ पी चक्के चोके और बैस्वाल खेलते हैं तो भाई असली बैस्वाल तो हमने दिखाया आटाकिंग खेल के और भाई अब मिलें गें साओठ उफ्रीका के साथ साथ अफ्रीका अंडिफीटिड है इंडिया भी एंडिफीटिड है बाई दो बारिश की वज़े से नहीं हुआ जो केनेटा के साथ था दो बाई दोनों तगडी टीम में मुझे लगता है दोनों बहुत सॉलिड टीम है इस टाइम पे और सबसे अच्छी दो टीमों के बीच में फाइनल होने जा रहा है और भाई जीतेगा कौन चांसिस तो इंडिया के सबसे जाता है हमेशा ही रहते हैं मगर भाई पिछले वर्ड कप में जो हम हार गए थे उसका बतला इस वर्ड कप में लिया भी है उस्टेलिया से दो तरफा इंडिया ने भी हर आया अफगानिस्तान ने भी हाला कि अफगानिस्तान नहीं पहुंचा वह तो अलग बात है यार अच्छी टीम है लेकिन आज इंडिया की बात करो तो भाई फाइनल के लिए तयार रहना बहुत बड़ा मैच गुडबाई जय हिंड और टेक केर